हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आ, आप सभी का हमारे YouTube channel knowledge study point में हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, उम्मीद है कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो आइए दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है किसमें रहने वाला है दोस्तों, जो है उत्तराखंड जनजाति सीरीज हम कर रहे हैं। तो इसका जो है लेक्चर नंबर फाइव है। इसमें हम जो क्या करेंगे दोस्तों, आज बोक्सा तथा राजी जनजाति। जी हाँ दोस्तों, बोक्सा तथा राजी जनजाति से संबंधित कितने प्रश्न, चालीस प्रश्न यहाँ पर हम जो है हल करेंगे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। तो हमारा जो पहला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी जनजाति बाजपुर, गदरपुर, काशीपुर, रामनगर आदि में निवास स्थल है? मतलब कि जनजाति का जो है बाजपुर, गदरपुर, काशीपुर, रामनगर आदि में निवास स्थान है। तो किसका है दोस्तों? भोटिया का है, बोक्सा का है, राजी का है या इनमें से कोई नहीं? तो क्या होगा दोस्तों, यानी कि जो हमारी जो बोक्सा जनजाति है वो कहाँ पर रहती है अधिकतर जो है बाजपुर, गदरपुर, काशीपुर, ये कहाँ पर है? उधम सिंह नगर में है। और जो हमारा रामनगर है दोस्तों कहाँ पर है? हमारा नैनीताल में स्थित है। और ये कहाँ पर रहती है? और जो इनका निवास स्थल है, निवास स्थल यानी कि दुगड्डा, दुगड्डा पौड़ी में जो ये रहती है। और देहरादून में कहाँ पर? विकास नगर और डोईवाला में रहती है। और कितने गाँव में, यानी कि एक सौ तिहत्तर ग्रामों ग्रामों में जो ये निवास करती है। कितने? एक सौ तिहत्तर गाँवों में जो है ये निवास करती है। कौन सी हमारी जो है बोक्सा जनजाति है। जी हाँ दोस्तों, कौन सी है? बोक्सा जनजाति, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल राइट आंसर है। तो अगला प्रश्न हमारा दोस्तों, प्रश्न नंबर दो कि कौन सी जनजाति अपने को पंवार राजपूत बताते हैं? तो कौन सी जनजाति है दोस्तों? तो जो हमारी जो जनजाति है दोस्तों कौन सी है? तो जो भोटिया जनजाति है वो स्वयं को क्या कहती है दोस्तों? पंवार राजपूत का कहती है। और जो दोस्तों जो ये बोक्सा जनजाति है ये नैनीताल व उधम सिंह नगर जिलों में किससे बुक्सा नाम से रहती है, यानी कि नैनीताल और उधम, नैनीताल और उधम सिंह नगर में किस नाम से जाना जाता है इन्हें जो है बुक्साड़ कहते हैं। किसे? बुक्साड़ कहते हैं, क्योंकि इनकी संख्या अधिक होने के कारण यहाँ पर इन्हें लोग क्या कहते हैं? बुक्साड़ कहते हैं। कहाँ पर? नैनीताल व उधम सिंह नगर में जो है इन्हें बुक्साड़ कहते हैं। और ये दोस्तों किसमें जो है ये अपने आप को स्वयं क्या कहते हैं, यानी कि पंवार राजपूत कहते हैं। लेकिन दोस्तों कुछ विद्वान इन्हें क्या कहते हैं, यानी कि मराठों द्वारा भगाए गए लोगों का वंशज मानते हैं। कुछ विद्वान इन्हें जो है मराठों द्वारा भगाए गए लोगों का वंशज मानते हैं। अब आता है दोस्तों अगला प्रश्न हमारा, प्रश्न नंबर तीन कि निम्न में से कौन सी जनजाति सर्वप्रथम बनबसा चंपावत में आकर बसे थे? तो कौन सी हमारी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी बोक्सा जनजाति जो है सर्वप्रथम कहाँ बसी थी? हमारी जो बनबसा कहाँ पर स्थित है? चंपावत में आकर जो ये बसी थी। विद्या विद्वानों के अनुसार जो है बोक्सा जनजाति सर्वप्रथम कहाँ आई थी? बनबसा चंपावत में आकर ये बसे थे।
तो अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर चार कि यदुवंशी, पंवार, राजवंशी, परतजा व तनवार उपजातियाँ हैं। उपजातियाँ या गोत्र, इन्हें दोस्तों गोत्र भी कहते हैं। तो किसकी है? हमारी बोक्सा की है। भोटिया, राज़ी या इनमें से कोई नहीं। तो किसकी है? बोक्सा जनजाति क्या है? ये गोत्र है। तो बोक्सा जनजाति के कितने गोत्र है दोस्तों? पाँच गोत्र में विभक्त है। कितने गोत्र में? पाँच गो, गोत्र में विभक्त है। कौन कौन से? यदुवंशी, पंवार, राजवंशी तीन, परतजा और तनवार। ये क्या है? इनके पाँच गोत्र हैं। तो इनमें एक मुख्य लक्षण ये है दोस्तों, जो है ये जो हमारी जो बोक्सा जो जनजाति है वो जो है अपने गोत्र में कभी भी विवाह नहीं करती, यानी कि समान गोत्र में या समान उपजाति के लोग जो है आपस में विवाह नहीं करते हैं। और इनमें विवाह जो है परिपक्व अवस्था में जो है इनमें विवाह किया जाता है। तो क्या है दोस्तों ये जो है, यानी कि हमारे इसका राइट आंसर क्या था, यानी बोक्सा जनजाति। तो अगला प्रश्न क्या है दोस्तों हमारा, प्रश्न नंबर फाइव कि निम्न में से किस जनजाति में एक विवाह तथा बहु विवाह दोनों का ही प्रचलन है? तो किसमें है दोस्तों? भोटिया, बोक्सा, राजी या इनमें से कोई नहीं। तो बहु विवाह या एक विवाह दोनों का प्रचलन किसमें है? तो है हमारी बोक्सा जनजाति में जो है एक विवाह या बहु विवाह दोनों का ही प्रचलन है। यानी कि जो पुरुष है वो एक विवाह भी कर सकते हैं एक स्त्री से, या एक या एक से अधिक स्त्री भी रख सकता है। यानी कि एक एक स्त्री से या दो स्त्री से तीन स्त्री या मतलब का बहु विवाह भी कर सकता है। ये जो इसमें प्रथा पाई जाती है। तो और अगला जो प्रश्न है दोस्तों हमारा प्रश्न नंबर छह कि ग्राम खेड़ी देवी, सक्रिय देवता, ज्वालपा देवती, हुलका देवी और चामुंडा देवी आदि देवी देवता हैं। तो किसके देवी देवता हैं दोस्तों? ये हमारे जो है बोक्सा जनजाति के क्या है, प्रमुख देवी देवता है। हम किसकी बात कर रहे हैं दोस्तों? बोक्सा जनजाति की। तो जो हमारे प्रश्न रहेंगे दोस्तों किसके रहेंगे? बोक्सा प्लस राजी जनजाति से जो हमारे संबंधित प्रश्न रहेंगे। तो खेड़ी देवी हो गया, सक्रिया देवता, ज्वालपा देवती, हुल हुलकी हुलका देवी और चामुंडा आदि देवी देवता किसके दोस्तों? हमारे जो है बोक्सा जनजाति के जो है ये प्रमुख देवता है। अब इनकी शारीरिक रचना की बात करें दोस्तों हम तो है इनका कद कैसा होता है? कद और आँखें जो है इनकी छोटी होती है। किसकी? बोक्सा जनजाति की। और नाक इनकी क्या होती है दोस्तों? चपटी रहती है। और इनकी मूछें कैसी रहती है? घनी और बड़ी होती है। और इनकी जो शारीरिक बनावट होती है दोस्तों, यानी कि मिश्रित उपप्रजातीय लक्षणों को इंगित करती है। जो बोक्सा जनजाति को शारीरिक शारीरिक जो बनावट होती है वो किसके मिश्रित, किसको इंगित करती है दोस्तों? मिश्रित प्रजातीय लक्षणों को इंगित करती है। तो अगर कभी कभार क्वेश्चन पूछा जाए कि निम्न में से किस जनजाति में जो है, किस जनजाति के लोगों की जो शारीरिक संरचना है वो मिश्रित प्रजातीय लक्षणों को इंगित करते हैं। तो किसकी है दोस्तों हमारी जो है बोक्सा जनजाति की। तो आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला हमारा प्रश्न है प्रश्न नंबर सेवन कि बोक्साओं की सबसे बड़ी देवी मानी जाती है। तो क्या मानी जाती है दोस्तों? चामुंडा देवी या ज्वालपा देवी या हुलका देवी या इनमें से कोई नहीं। तो सबसे बड़ी जो देवी मानी जाती है वो मानी जाती है हमारी चामुंडा देवी, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल इसका राइट आंसर है। तो कौन सी मानी जाती है? चामुंडा देवी मानी जाती है। तो अगर इनकी भाषा की बात करें दोस्तों, जो बोक्सा जनजाति की अगर भाषा की बात करें तो ये लोगों को क्या है, इनकी जो है अपनी विशिष्ट भाषा नहीं है, बल्कि ये जो जिस क्षेत्र में जो निवास करते हैं वहीं की ये बोली बोलते हैं। कौन? हमारे जो है बोक्सा जनजाति के लोग। तो ये कौन कौन सी बोली बोलते हैं दोस्तों? जैसे बावरी हो गया, कुमैया हो गया और रच भैंसी आदि जो ये बोली बोलते हैं। कौन सी? बावरी हो गया, बावरी, कुमैया और रच भैंसी आदि क्या बोलते हैं? बोली बोलते हैं। तो आइए दोस्तों अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न नंबर आठ की होगन, डलिया, गोटरे व मोरो आदि है, मोरो आदि है, मोरो आदि है। तो क्या है दोस्तों? ये त्योहार है, लोकगीत है, आभूषण है या इनमें से कोई नहीं। तो जो होगन हो गया, डलिया हो गया, गोटरे वो मोरो आदि क्या है इनके जो दोस्तों, ये बोक्सा लोगों के क्या है प्रमुख त्योहार है। इसके अलावा कौन कौन से इनके त्योहार है? जैसे चैती हो गया। इसके अलावा प्रश्न नंबर नौ है कि चैती, नौबी, होली, दीपावली, नवरात्रि आदि प्रमुख त्योहार है। तो ये किसके हैं दोस्तों? बोक्सा के। कौन कौन से? एक तो ऊपर हो गया होगन, डलिया, गोटरे और मोरो। इसके अलावा चैती हो गया, नौबी, होली, दीपावली, नवरात्रि, इनके जो क्या है प्रमुख त्योहार हैं। तो आइए दोस्तों अगला जो हमारा प्रश्न है प्रश्न नंबर दस कि मछली और चावल प्रमुख भोजन है। तो किसके है दोस्तों? हमारे बोक्सा जनजाति के क्या प्रमुख भोजन है? यानी कि मछली और चावल जो है इनका प्रमुख भोजन है। तो अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर ग्यारह कि समाज की सबसे छोटी इकाई है। तो समाज की सबसे छोटी इकाई कौन सी है दोस्तों? भोटिया है। उत्तराखंड में जो समाज की सबसे छोटी इकाई है वो कौन सी है? भोटिया जनजाति है या बोक्सा जनजाति है, राजी या इनमें से कोई नहीं। तो कौन है दोस्तों हमारी जो बोक्सा जनजाति है वो समाज की सबसे छोटी इकाई है। तो अगला प्रश्न हम हमारा प्रश्न नंबर बारह कि कई परिवारों से मिलकर एक बोक्सा गांव का निर्माण होता है, इसे कहते हैं। यानी कि कई परिवार को, कई परिवार जो मिलकर जो है एक बोक्सा गांव का निर्माण करते हैं। कई बोक्सा परिवार जो मिलकर जो है ये एक गांव का निर्माण करते हैं। इसे क्या कहते हैं दोस्तों? इसे जो हम क्या कहते हैं? मंजरा कहते हैं। क्या कहते हैं? मंजरा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल इसका राइट आंसर रहेगा। तो अगला प्रश्न है दोस्तों हमारे तो अगला प्रश्न क्या है दोस्तों, जो इनमें जो है प्रमुख देवता और कौन कौन से, जो खेड़ी देवी है दोस्तों, खेड़ी देवी ये भी किसकी है? ये भी हमारी बोक्सा जनजाति की देवी है, खेड़ी देवी हो गया। और कौन सी दोस्तों, साकरिया देवता, यानी कि साकरिया भी क्या है, ये भी इनके प्रमुख देवता है। इनकी पूजा कहाँ करते हैं दोस्तों, ये पवित्र स्थान में करते हैं। तो अगला जो हमारा प्रश्न है, प्रश्न है प्रश्न नंबर तेरह। तो आइए दोस्तों, प्रश्न नंबर तेरह है कि बिरादरी पंचायत होती है तो किसमें होती है? भोटिया जनजाति में होती है या बोक्सा जनजाति में या राजी जनजाति में या कोई नहीं। तो जो बिरादरी नामक जो पंचायत रहती है वो हमारी किसमें रहती है दोस्तों? बोक्सा जनजाति में रहती है। तो कितने होते हैं दोस्तों, किसमें होती है? बोक्सा जनजाति में रहती है। तो बिरादरी पंचायत में कितने सदस्य होते हैं? पांच सदस्य होते हैं। कितने सदस्य होते हैं दोस्तों? पांच सदस्य होते हैं। कौन कौन से होते हैं दोस्तों? जो बिरादरी पंचायत में कौन कौन से सदस्य होते हैं वो हमारे होते हैं। इसमें सबसे पहले होता है पंचायत के नीचे जो होता है एक मुंसिफ होता है, यानी कि एक क्या होता है मुंसिफ, और एक दरोगा होता है, एक दरोगा और दो सिपाही, सिपाही जो है इनमें रहते हैं। और इन चारों के ऊपर जो है सबसे ज़्यादा, सबसे जो श्रेष्ठ है दोस्तों वो कौन सा है हमारा जो है, जो सबसे बड़ा अधिकारी कौन सा होता है, यानी कि हमारा जो है तखत होता है, तखत जो सबसे ऊपर होता है तखत, उसके बाद होता है एक मुंसिफ, फिर उसके बाद होता है एक दरोगा, फिर होता है दो सिपाही। यानी कि कितने होते हैं इसमें टोटल? पांच होते हैं। कितने होते हैं? पांच सदस्य होते हैं बिरादरी पंचायत में। कितने सदस्य होते हैं दोस्तों? पांच सदस्य होते हैं बोक्सा जनजाति में। तो आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोक्सा परिषद की स्थापना की गई तो कहाँ की गई, यानी कि बोक्सा परिषद की स्थापना की गई, यानी कि जो है किस लिए की गई, जो इनकी जो है जो पुरानी व्यवस्था है वो धीरे धीरे लुप्त हो रही है और उसके स्थान पर नई पंचायती राज व्यवस्था अपनी जगह बनाती जा रही है। तो इसके लिए जो क्या है दोस्तों, इन्होंने जो है नैनीताल व उधम सिंह नगर जिले में जो है बोक्सा परिषद की स्थापना की। तो कहाँ की? नैनीताल व उधम सिंह नगर में। तो अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर पंद्रह कि इकसठ प्रतिशत बोक्सा जनजाति निवास करती है, तो कहाँ करती है? देहरादून उत्तरकाशी में, नैनीताल चंपावत या नैनीताल उधम सिंह नगर में। तो कहाँ करती है? नैनीताल उधम सिंह नगर में जो है इकसठ प्रतिशत जो है हमारी बोक्सा जनजाति निवास करती है। और प्रश्न नंबर सोलह है कि बत्तीस परसेंट बोक्सा जनजाति निवास करती है, तो कहाँ करती है? देहरादून में। यानी कि देहरादून में जो है कितने अकेले जो है थर्टी टू परसेंट जो है बोक्सा जनजाति निवास करती है। और सबसे अधिक बोक्सा निवास करती है तो कहाँ करती है दोस्तों? सर्वाधिक बोक्सा जनजाति जो निवास करती है हमारा कहाँ करती है? उधम सिंह नगर में निवास करती है। कहाँ पर करती है? उधम सिंह नगर में जो है निवास करती है।
और प्रश्न नंबर अठारह हमारा कि बोक्सा बिरादरी पंचायत का सबसे बड़ा अधिकारी होता है तो कौन होता है दोस्तों जो है? तखत जो है बोक्सा बिरादरी पंचायत का सबसे बड़ा अधिकारी होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। तो दोस्तों थोड़ा सो थोड़ा सा है बोक्सा जनजाति के बारे में और जान लेते हैं। इनकी अगर हम अर्थव्यवस्था की बात करें दोस्तों, अर्थव्यवस्था की बात करें दोस्तों तो पहले में जो क्या है, जो पहले जो बोक्सा के लोग थे, जो पहले थे, वो क्यों उनका जीवन जो है जंगली लकड़ी, शहद, फल, फूल, कंद तथा जंगली जानवरों के शिकार व मछली पर आधारित था। लेकिन अब जो है बोक्सा जनजाति के लोगों का किस पर है, कृषि हो गया, कृषि, पशुपालन और किस, कृषि कृषि पशुपालन और किसमें रह गया दोस्तों, दस्तकरी में जो है अब इनका आर्थिक जीवन है। तो ये जो है दोस्तों बुज्जा यानी कि कल्पित आत्माओं की भी पूजा करते हैं। तो बुज्जा कल्पित आत्माओं की पूजा कौन करते हैं, बोक्सा जनजाति के लोग करते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है बुज्जा, बुज्जा यानी कि जिसे क्या कहते हैं, कल्पित आत्माओं की जो क्या है ये पूजा करते हैं। कौन की जनजाति के लोग, बोक्सा जनजाति के लोग जो है बुज्जा कल्पित आत्माओं की पूजा करते हैं। और इनमें जो है मृतक का जो है दाह संस्कार किया जाता है। क्या किया जाता है दोस्तों, जो मृतक है उनका क्या किया जाता है, दाह संस्कार किया जाता है। किसमें, भोटिया जनजाति में। और इनमें जो है दोस्तों क्या है, जादू टोने टोटके भूत प्रेत व तंत्र मंत्र देखने को मिलते हैं। तो ये थी दोस्तों हमारी जो है बोक्सा जनजाति से जो है सामान्य जानकारी। तो आइए दोस्तों अब हम नेक्स्ट जो हमारा है कौन सा है, राजी जनजाति। तो राजी जनजाति कहाँ से शुरू होती है दोस्तों, यानी कि प्रश्न नंबर उन्नीस से, प्रश्न नंबर उन्नीस से प्रश्न नंबर चालीस तक हमारा क्या है राजी जनजाति। और प्रश्न नंबर एक से अठारह तक हमारा क्या है बोक्सा जनजाति के महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो आइए उन्नीस से चालीस तक शुरू करते हैं। तो हमारा उन्नीस जो पहला जो प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी जनजाति धारचूला, कनाली छीना व डीडी हाट आदि में निवास करती है। तो कौन सी करती है दोस्तों हमारी, जौनसारी, थारू, भोटिया या राजी। तो राजी जो जनजाति हमारी कहाँ पर निवास करती है, धारचूला कहाँ पर है, पिथौरागढ़। कनाली छीना भी कहाँ पर है, पिथौरागढ़। और डीडी हाट भी कहाँ पर है दोस्तों, यानी कि पिथौरागढ़ में ये निवास करती है। कितने गांवों में, विकास खंडों के इन जो धारचूला, कनाली छीना, डीडी हाट विकास खंडों के सात गांवों में ये निवास करती है। तो सात गांव कौन कौन से दोस्तों, इन्हें आप नोट कर लेना क्योंकि कई बार जो है संबंध पूछा जाता है। जैसे चिपलथड़ा का संबंध निम्न में से किस जनजाति से है, इस प्रकार से जो है कई बार क्वेश्चन बन जाते हैं। तो इन्हें आप अच्छे से देख लेना। तो हम जो है आपको यहाँ पर सातों गांव के जो है नाम लिख रहे हैं, कौन कौन से, यानी कि चिपलथड़ा पहला जो हमारा चिपल चिपलथड़ा और माना गोथा, माना गोथा गोथा बिखा, अजीब से नाम है दोस्तों, माना गोथा बिखा और किम खोला, क्या है? किम खोला। ये कहाँ पर हमारा सब पिथौरागढ़ में है। चौरानी, चौरानी। कई बार प्रश्न कैसा पूछा जाता है कि इनमें से चौरानी जो स्थल है वो किस जनजाति से संबंधित है। इस प्रकार भी जो है कई प्रकार, कई बार से प्रश्न पूछा जाता है, तो आप जो है अच्छे से देख लेना। अगला है जमतड़ी, कौन सा है? जमतड़ी और कन, कना कन्याल, और लास्ट है कना कन्याल, यानी कि जो धारचूला, कनाली छीना और डीडी हाट के जो विकास खंडों के जो है सात ग्राम में जो ये निवास करने वाली जनजाति है। कौन सी हमारी जो है राजी जनजाति निवास करती है। तो जो 2000 में अगर इनके परिवारों की बात करें तो दोस्तों 2000 में इनके टोटल परिवार 2001 की अगर बात करें तो राजी जनजाति के लोगों के जो परिवार है उनकी संख्या कितनी थी, यानी कि 130, 130 तो उनके परिवारों की संख्या थी, टोटल परिवार 130 थे। और जबकि जनसंख्या की बात करें 2001 के अनुसार तो इनके जो टोटल जनसंख्या थी 528 थी, यानी कि 2001 के जनगणना के अनुसार। तो आइए दोस्तों अगला जो हमारा प्रश्न है, प्रश्न नंबर प्रश्न नंबर 20 है कि बनरौत बनराउत बनराउत जंगल के राजा आदि नाम से जाना जाता है। तो किसे जाना जाता है? जो हमारी राजी जनजाति है उसे किस नाम से जाना जाता है? बनरौत बनराउत बनराउत और जंगल के राजा आदि नाम से जाना जाता है। तो जो राजी है दोस्तों वो सबसे अधिक प्रचलन में है, इसलिए जो है इन्हें राजी जनजाति के नाम से जो है जाना जाता है। तो आइए अगला जो हमारा प्रश्न है, प्रश्न नंबर 21 के निम्न में से किस जनजाति की भाषा में तिब्बती और संस्कृत शब्दों की अधिकता पाई जाती है? किसमें पाई जाती है दोस्तों? थारू में पाई जाती है, भोटिया, जौनसारी या राजी में। तो जो राजी जनजाति है दोस्तों हमारी, उसमें जो है संस्कृत शब्दों की अधिकता पाई जाती है, तिब्बती और संस्कृत शब्दों की जो है अधिकता पाई जाती है। और जो राजी जनजाति की जो स्थानीय भाषा है दोस्तों, जो आपस में बोलते हैं, कौन सी है? मुंडा। मुंडा जो है इनकी जो है स्थानीय भाषा है। और जो है बाहर के लोगों के साथ कौन सी भाषा बोलते हैं, यानी कि बाहर से संबंध बनाने के लिए जो है कुमाऊनी भाषा का प्रयोग किया करते हैं। किस भाषा का? कुमाऊनी। और अपने लोगों के साथ जो है कौन सी भाषा बोलते हैं? मुंडा बोलते हैं। तो ये थी दोस्तों हमारी जो है राजी जनजाति के बारे में जानकारी। तो आइए दोस्तों अगला जो प्रश्न है हमारा राजी जनजाति से प्रश्न नंबर 22 है कि निम्न में से मुंडा बोली है, तो किसकी है दोस्तों? अभी हमने बोला था कि यानी कि जो राजी जनजाति क्या है, मुंडा बोली है, जो ये आपस में बोलते हैं, आपस में जो है मुंडा बोलते हैं, स्थानीय इनकी बोली है। तो अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न नंबर 23 कि निम्न में से कौन सी जनजाति अपने आवास स्थल को रौत्योड़ा कहते हैं, यानी कौन सी है? तो हमारी जो है राजी जनजाति का जो आवास स्थल है उसे ये क्या कहते हैं दोस्तों? उसे जो है ये रौत्योड़ा कहते हैं।
और अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर चौबीस कि निम्न में से कौन सी जनजाति अधिकांशतः भवनों में निवास करती थी? तो कौन सी है दोस्तों? भवनों में नहीं, जंगल। कौन सी जनजाति जो है वनों में निवास करती थी? यानी कि भवनों नहीं, वनों में निवास करती थी। पहले जो है अधिकतर वनों में निवास करती थी। और कौन सी है? राजी जनजाति जो है अधिकतर जो है वनों में निवास करते थे। और अपने आवास स्थल को क्या कहते थे दोस्तों? ये रौत्योड़ा कहते थे। और अगर इनके अगर जो दोस्तों अगर इनके परिधान की बात की जाए, यानी कि अगर इनके वस्त्रों की बात की जाए, तो पुरुष जो है धोती अंग रखा हुआ पगड़ी धारण करते हैं। क्या करते हैं? धोती अंग रखा व पगड़ी जो है धारण करते हैं इनके पुरुष। और अगर जो महिलाओं की बात की दोस्तों, तो महिलाएँ क्या है, लहंगा चोली और ओढ़नी धारण करती है। महिलाएँ क्या पहनती है दोस्तों? लहंगा हो गया और चोली और ओढ़नी धारण करती है। किसकी? जो है हमारी राजी जनजाति की जो महिलाएँ हैं। तो आइए दोस्तों अगला जो हमारा प्रश्न है प्रश्न नंबर पच्चीस। तो आइए प्रश्न नंबर पच्चीस की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर पच्चीस है कि किस जनजाति में जो है विवाह दो परिवारों के बीच एक समझौता माना जाता है? तो किसमें, यानी कि राजी जनजाति में क्या होता है दोस्तों, जो विवाह है वो दो परिवारों के बीच में क्या माना जाता है, एक समझौता माना जाता है। तो अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर छब्बीस कि निम्न में से कौन सी जनजाति हिंदुओं की तरह अपने गोत्र में विवाह नहीं करती? तो कौन सी है? राजी जनजाति जो है अपने गोत्र में जो ये विवाह नहीं करती है। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर सत्ताईस कि पलायन विवाह का भी प्रचलन है। तो किसमें दोस्तों, जो राजी जनजाति में इसमें कौन किस प्रकार का, यानी कि पलायन विवाह का भी प्रचलन है। पलायन विवाह का प्रचलन किसमें हमारा? राजी जनजाति में, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। तो अगला जो हमारा प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर अट्ठाईस कि सांग जांगी और पिंठा संस्कार संपन्न होता है। तो सांग जांगी और पिंठा संस्कार होता है क्या है दोस्तों? ये जो संस्कार है ये शादी से पहले यानी कि विवाह से पूर्व जो है ये कराए जाते हैं, संपन्न कराए जाते हैं, यानी कि विवाह से पूर्व ये संपन्न कराए जाते हैं। तो ये किसमें है दोस्तों, किसके द्वारा कराए जाते हैं? तो अपनी जो है राजी जनजाति है उसके द्वारा जो ये संस्कार कराए जाते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर डी भी इसका हमारा बिल्कुल राइट आंसर है। तो अगला हमारा प्रश्न है प्रश्न नंबर उनतीस कि निम्न में से किस जनजाति में बच्चों का विवाह कम उम्र में करा दिया जाता है? तो जो दोस्तों है, जो हमारी जो कौन सी है, जौनसारी है या थारू है या भोटिया है या राजी, तो जो राजी जनजाति है दोस्तों उसमें जो क्या है बच्चों का जो विवाह है वो कम उम्र में करा दिया जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा इसका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। तो आइए दोस्तों हम अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर तीस कि निम्न में से किस जनजाति में वधु मूल्यों का प्रचलन है तथा विवाह के बाद पति अपने ससुर के घर रहने लगता है? तो किसमें है दोस्तों?
तो हमारा जौनसारी में है या थारू में है या भोटिया में है या राजी जनजाति में है, यानी कि वधु मूल्यों का प्रचलन है तथा जो पति विवाह के बाद जो दोस्तों पत्नी जो है पति के घर में जाती है, लेकिन जो हमारी राजी जनजाति है उसमें क्या है, उल्टा है। यानी कि इसमें जो पति है वो किसके घर जाता है, अपनी पत्नी के घर जाता है, यानी कि अपने ससुर के साथ जो है रहने लगता है। तो कौन सा है, ऑप्शन नंबर डी हमारा इसका राइट आंसर है, यानी कि राजी जनजाति। तो आइए दोस्तों नेक्स्ट जो हमारा प्रश्न है, प्रश्न नंबर इकतीस, राजी जनजाति का मुख्य देवता है। तो कौन है दोस्तों राजी जनजाति के मुख्य देवता? बागनाथ, छुरमल, सेम और मल्लिकार्जुन। तो इनके अगर मुख्य देवता की बात करें दोस्तों तो जो है बागनाथ जो है इनका प्रमुख देवता है। किसका? राजी जनजाति का जो मुख्य देवता है वो कौन सा है दोस्तों? बागनाथ इनका प्रमुख देवता है। अगर राजी जनजाति के अगर देवता की बात की तो देवता कौन कौन से दोस्तों? छुरमल भी राजी जनजाति का एक देवता है और सेम भी इनका देवता और नाग मल्लिकार्जुन भी देवता है। लेकिन जो सबसे मुख्य देवता कौन सा है? बागनाथ इनका सबसे मुख्य देवता है। तो अगला हमारा प्रश्न है प्रश्न नंबर बत्तीस कि निम्न में से किस जनजाति के लोगों का विश्वास है कि देवी देवता पहाड़ की चोटी, नदी, तालाब और कुएँ में रहते हैं? तो कौन सी जनजाति के लोगों का विश्वास है दोस्तों कि देवी देवता जो है वो पहाड़ की चोटी तथा नदी, तालाब आदि और कुएँ में रहते हैं? तो कौन सी जनजाति है? यानी कि ऑप्शन नंबर डी राजी जनजाति। कौन सी है? राजी जनजाति की क्या है विश्वास, लोगों का विश्वास है कि देवी देवता जो है पहाड़ की चोटी पर, नदी, तालाब और कुएँ में रहते हैं। तो अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर तैतीस कि नंदा देवी, गणनाथ, मलेनाथ आदि है। तो क्या है दोस्तों? जो नंदा देवी हो गया, गणनाथ हो गया, मलेनाथ आदि है, त्योहार है, हारूल है, लोकगीत है या देवी देवता। तो ये क्या है? देवी देवता है। किसके? राजी जनजाति के क्या है? ये देवी देवता है। कौन कौन से? एक तो नंदा देवी हो गया, गणनाथ हो गया, मलेनाथ हो गया और मल्लिकार्जुन हो गया, सेम हो गया, छुरमल हो गया और बागनाथ। ये किसके हैं? ये हमारे जो है दोस्तों राजी जनजाति के प्रमुख देवी देवता हैं। तो आइए दोस्तों, जो राजी जनजाति हमारी दोस्तों वो कौन सा धर्म मानती है? हमारे हिंदू धर्म मानती है। कौन सा? हिंदू धर्म को जो है ये मानती है। तो अगला जो हमारा प्रश्न है प्रश्न नंबर चौंतीस कि कारक कर्क और मकारा मकर की संक्रांति किनके दो प्रमुख त्योहार है? कि तो किसके प्रमुख त्योहार है दोस्तों? कारक कर्क और मकर मकारा जिसे मकर की संक्रांति कहती है। तो किसके प्रमुख त्योहार है? जौनसारी, थारू, भोटिया या राजी। तो किसके हैं? यानी कि राजी जनजाति के जो ये प्रमुख त्योहार हैं। अब आता है प्रश्न नंबर पैंतीस कि थड़िया नृत्य किया जाता है। तो किसके द्वारा किया जाता है दोस्तों थड़िया नृत्य? जो थड़िया नृत्य है वो किसके द्वारा किया जाता है?
तो किसका है दोस्तों? जो थड़िया नृत्य है वो हमारा किससे संबंधित है? यानी कि राजी जनजाति से संबंधित है। यानी कि जब क्या होता है दोस्तों, जब भी विशेष अवसरों पर जो ये थड़िया नृत्य करते हैं, यानी कि गोले में होकर जो है ये डांस करते हैं। कैसे में? गोले में होकर जो है नृत्य करते हैं, विशेष अवसर पर करते हैं। तो अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर छत्तीस की मृतकों को गाड़ने या दबाने की परंपरा है। तो किसमें है? तो राजी जनजाति में क्या है दोस्तों, जो है मृतकों को गाड़ने की भी और तथा जलाने की भी दोनों प्रकार की जो है इसमें प्रथा पाई जाती है। तो आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अगला जो प्रश्न है प्रश्न नंबर सैंतीस कि निम्न में से किस जनजाति के लोग काष्ठ कला में निपुण होते हैं? तो किस जनजाति के लोग काष्ठ कला में निपुण होते हैं दोस्तों? जौनसारी, थारू, भोटिया या राजी। तो हमारी जो है राजी जनजाति है, इनकी अर्थव्यवस्था जो है किसमें है? यानी कि ये जो है काष्ठ कला में जो है निपुण होते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा। अगर हम इनकी अर्थव्यवस्था की बात करें दोस्तों तो ये काष्ठ कला में निपुण होते हैं तथा ये जो है लकड़ी के घरेलू सामान या लकड़ी के गट्ठर के पास जो है अदृश्य विनिमय द्वारा जो है ये व्यापार करते हैं। तो प्रश्न नंबर अड़तीस हमारा इसी पे है कि राजी जनजाति में मूक या अदृश्य विनिमय संबंधित है। तो किससे है दोस्तों? ये जो है व्यापार से संबंधित है। अदृश्य विनिमय का अर्थ क्या रहता है दोस्तों? जो अदृश्य विनिमय का अर्थ क्या रहता है, जो ये जो राज्य जनजाति के लोग पता पहले क्या करते थे, जो पहले ये क्या करते दोस्तों, यानी कि व्यापार जो है इन्हें जो जो भी सामग्री चाहिए होती थी, जैसे फॉर एग्जाम्पल के लिए तेल, दाल, सब्जी, चावल, जो भी इन्हें चाहिए होती थी दोस्तों, तो ये क्या करते थे, लकड़ी के गट्ठर, यानी कि लकड़ी के गट्ठर पे जो है जो सामग्री उन्हें चाहिए होती थी तो लकड़ी के गट्ठर पर जो है उसे चिपका देते थे, यानी कि उस सामग्री का नाम जो है लकड़ी के गट्ठर पर चिपका देते थे, लकड़ी के गट्ठर पर चिपका देते थे तथा रात को जो है किसी गांव में छोड़ देते थे। यानी कि ये लकड़ी का गट्ठर लेते थे और जिस सामग्री की उनको आवश्यकता होती थी वो लकड़ी के गट्ठर पर जो है चिपका देते थे और रात को जो है ये किसी गांव में जाकर उस गठड़ी को वहां पर किसी के आगे, यानी कि किसी के दरवाजे के आगे छोड़ देते थे। तो सुबह जो लोग क्या करते थे, उस गठड़ी को उठा उठाते थे और जो उसमें जो है चिट्ठी या जो सामान है, जो भी सामग्री लिखी हुई है, उसे लाकर जो है वो रात को जो है वहीं पर छोड़ देते थे, यानी कि उसी स्थान पर जो छोड़ देते थे। और राजी जन राजी जनजाति के लोग जो है रात को जाकर जो है उस सामग्री को ले आते थे। इस प्रकार जो है इसमें जो है अदृश्य विनिमय संबंधी जो है व्यापार होता था। तो आइए दोस्तों अगला जो प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर उनचालीस है कि राजी जनजाति के लोग किस धर्म को मानते हैं? तो किस धर्म को मानते हैं दोस्तों? यानी कि हमारा हिंदू धर्म को जो है ये मानते हैं। तो प्रश्न नंबर चालीस है इस सेशन का जो अंतिम प्रश्न है दोस्तों कि किम खोला चौरानी कन्या कना कन्याल आदि राजी जनजाति के हैं। तो क्या है दोस्तों किम खोला चौरानी कन्या कन्या कना कन्याल, तो ये क्या है दोस्तों सब पिथौरागढ़ में है। तो ये क्या है हमारे जो है इस ये क्या है इनके प्रमुख निवास स्थल है, यानी कि ये अधिकतर ये कहाँ पर किम खोला चौरानी कन्या कना कन्याल आदि क्या है? राजी जनजाति के जो है दोस्तों निवास स्थल है। तो क्या है? ये निवास स्थल है और इनके द्वारा भी दोस्तों खेती की जाती है, यानी कि झूम विधि द्वारा जो है इनमें खेती की जाती है। किस विधि द्वारा? झूम झूम विधि झूम विधि द्वारा जो है इनमें खेती की जाती है। अब जो क्या है दोस्तों, जो राजी जनजाति की जो जनसंख्या यानी कि जो है जो है किसके कारण जो है कुपोषण के कारण जो है इनकी संख्या दिनों दिन घट रही है, यानी कि जो है अर्थव्यवस्था या गरीबी के कारण या कुपोषण कुपोषण के कारण जो है राज्य जनजाति के लोगों की जो जनसंख्या वो कम होती जा रही है, दिन प्रतिदिन जो है कम होती जा रही है। तो ये थे दोस्तों हमारे जो बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल, कितने? चालीस महत्वपूर्ण सवाल थे। किसमें से? बोक्सा तथा राजी जनजाति में से जो बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल थे। तो ये हमारा जो दोस्तों जो है, जो जनजाति है वो हमारी कंप्लीट हो चुकी है उत्तराखंड की। अब नेक्स्ट वीडियो हमारी आएगी दोस्तों, किसी पर्टिकुलर टॉपिक में आएगी, उसमें भी हम जो है इस प्रकार से क्या करेंगे, एमसीक्यूज करेंगे, ताकि जो है आपने जो भी पढ़ा है तो एमसीक्यूज के माध्यम से जो है आपको जो है उसे याद करने में आसानी होगी। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो हमारी वीडियो को लाइक करें, और अगर आप चैनल में नए हो तो दोस्तों आप हमारे चैनल को क्या करें दोस्तों, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। तो और अगर दोस्तों आपको कुछ कमियां दिखे तो दोस्तों आप भी कमेंट कर सकते हैं, यानी कि आप कमेंट करें। तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। और जब तक हमारी नेक्स्ट वीडियो आती है दोस्तों तब तक आप हमारे साथ बने रहिए और खुश रहिए, मस्त रहिए और बिंदास होकर अपनी तैयारी में लगे रहिए। तो दोस्तों मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक हम आपसे विदा लेते हैं। धन्यवाद।